हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ मई में एयर होने वाले drama के बारे में, लेकिन उसके पहले आइए नज़र डालते हैं अप्रैल में हाई व्यूअरशिप रेटिंग्स ड्रामास की। और मई में एयर होने वाले drama में पहले नंबर पे है डिनर मेट। ये drama 25 मई से आ रहा है और इसमें टोटल 32 एपिसोड हैं। This drama is adapted from a webtoon और आप इस drama को एक फूड रोमांस drama भी कह सकते हैं। इस drama में मेल लीड और फीमेल लीड दोनों ही फूडी हैं और इसी वजह से उनका रोमांस भी शुरू होता है। इस drama की फीमेल लीड का अपने लॉन्ग टाइम बॉयफ्रेंड से एक रफ ब्रेकअप हो जाता है और वहीं इस drama का मेल लीड अपने डेटिंग रिलेशनशिप से थक चुका रहता है। तो चूंकि दोनों को ही बाहर खाने का शौक रहता है, इसलिए दोनों की मीट होती है एक रेस्टोरेंट में वेटिंग लाइन में, जहां होस्टेस उन्हें कपल समझ लेते हैं और फिर उन्हें साथ में डिनर करना पड़ता है, जिसके बाद वो वीकली एक दूसरे के साथ डिनर करना शुरू कर देते हैं। तो इस तरह से वो धीरे धीरे एक दूसरे को ज़्यादा समझने और जानने लगते हैं और एक दूसरे के करीब आने लगते हैं। दूसरे नंबर पे है ओह my baby. ये drama 13 मई से आ रहा है और इसमें टोटल 16 एपिसोड हैं। ये एक रोमांस कॉमेडी drama है और इस drama में फीमेल लीड एक वर्कहोलिक रहती है जिसका पास्ट डिकेड से कोई भी बॉयफ्रेंड नहीं रहता है। वो the baby नाम के एक पेरेंटिंग मैगजीन में सीनियर रिपोर्टर रहती है। तो वो अपनी लाइफ में बस एक चीज़ चाहती है, वो रहता है एक बेबी, और वो अपना माइंड सिंगल पेरेंटहुड पे सेट की रहती है, इस वजह से वो मैरिज नहीं करना चाहती है। लेकिन उसकी लाइफ को उथल पुथल कर देते हैं उसके लाइफ में शामिल होने वाले तीन गाय, एक freelancer photographer Yi Shang, super smart Jae Young and third office employee Choi Kang. तो फ्रेंड्स, इस drama में आपको एक फीमेल लीड और 3 मेल लीड्स देखने के लिए मिल जाएंगे। तीसरे नंबर पे है फिक्स you. ये 6 मई से आ रहा है और इसमें टोटल 32 एपिसोड हैं। ये एक मेडिकल रोमांस drama है जो ये दर्शाता है कि आखिर खुशियां कहाँ मिलती हैं। इस drama का मेल लीड एक साइकेट्रिक रहता है जो अपने पेशेंट की डीपली केयर करता है और उनको ठीक करने के लिए, हील करने के लिए वो कुछ भी करने के लिए तैयार रहता है। वहीं इस drama की फीमेल लीड एक म्यूजिकल एक्ट्रेस रहती है जिसकी अपनी परेशानियाँ रहती हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप जंग सो मिन के फैन हैं तो आप ये drama देख सकते हैं। चौथे नंबर पे है ओल्ड स्कूल इंटर्न। ये एक बिजनेस कॉमेडी drama है जो 20 मई से आ रहा है और इसमें टोटल 32 एपिसोड हैं। इस drama में मेन लीड ग्रेजुएशन के बाद एक कंपनी में वर्क करने जाता है जहां उसका सुपीरियर ली मानसिक ओल्ड स्कूल टाइप का पर्सन रहता है और वो अपनी ओल्ड स्कूल वेज की थिंकिंग को मेन लीड पे थोपता है, जिसकी वजह से मेन लीड को वो जॉब छोड़नी पड़ती है। और उसके बाद वो एक फूड कंपनी में काम करता है और वहाँ पे वो लाइटनिंग स्पीड के साथ प्रमोट होता है, all thanks to his planning and aggressive marketing skills, और जिसके वजह से वो सेल्स और मार्केटिंग डिपार्टमेंट का हेड बन जाता है। तो आगे उसकी कंपनी में एक सीनियर एज इंटर्न आता है और वो इंटर्न कोई और नहीं लीमान सिक रहता है। तो वो कहते हैं ना, वक्त सबका बदलता है। पांचवें नंबर पे है विंड क्लाउड एंड रेन। ये एक हिस्टोरिकल रोमांस फैंटेसी drama है जो 17 मई से आ रहा है और इसमें टोटल 24 एपिसोड्स हैं। तो इस drama की कहानी जॉसन एरा में सेट की गई है और इस drama का मेन लीड फॉर्चून टेलर और फिजियोगॉमनिस्ट रहता है। तो वो जॉसन का फेट जानता है, उसको चेंज करना चाहता है क्योंकि जॉसन रुइंड हो चुका रहता है वहाँ के पावरफुल लोगों के द्वारा।
तो मेन लीड के पास एक ग्रेट एम्बिशन रहता है एक न्यू नेशन बनाने का। वहीं इस ड्रामा की फीमेल लीड एक प्रिंसेस रहती है और वो लोगों का भाग्य देख सकती है और ये चीज़ उसके लिए ब्लेसिंग और कर्स दोनों रहती है। तो आगे मेल लीड और फीमेल लीड दोनों एक साथ मिलकर जॉसन का भाग्य बदलना चाहते हैं और उसे बेटर बनाना चाहते हैं। छठे नंबर पर है late night snack man and woman. ये एक रोमांस कॉमेडी ड्रामा है और ये ड्रामा 25 मई से आ रहा है, जिसमें टोटल 12 एपिसोड हैं। इस ड्रामा में पार्क जिन संग एक हैंडसम अट्रैक्टिव शेफ रहता है जो स्पेशल लेट नाइट रेस्टोरेंट चलाता है। तो उसे कुकिंग का शौक रहता है और साथ ही उसका एक स्पेशल सीक्रेट भी रहता है। वहीं इस ड्रामा की फीमेल लीड एक लव ट्रायंगल में इन्वॉल्व हो जाती है, लेकिन ये लव ट्रायंगल फीमेल लीड के लिए नहीं रहता है। मैं आपको बता दूं कि इस ड्रामा की फीमेल लीड और सेकंड मेल लीड दोनों ही मेल लीड को पसंद करते हैं। सातवें नंबर पे है team bulldog off duty investigation. ये ड्रामा 23 मई से आ रहा है और इसमें टोटल 12 एपिसोड हैं। तो फ्रेंड्स, ये एक क्राइम एक्शन इन्वेस्टिगेशन ड्रामा है जिसमें मेन लीड एक पुलिस इन्वेस्टिगेटर है सीरियस क्राइम स्क्वाड से। तो फ्रेंड्स, इस ड्रामा में मेन लीड अपने केस से कभी भी गिव अप नहीं करता, चाहे वो केस कितना भी जटिल क्यों ना हो, जब तक वो उस केस के अंत तक न पहुंच पाए, और उसकी एक स्पेशल टीम रहती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप क्राइम्स और इन्वेस्टिगेशन पर आधारित ड्रामा देखना पसंद करते हैं तो आप इस ड्रामा को देख सकते हैं। आठवें नंबर पे है मिस्टिक पॉपअप बार। ये एक मिस्ट्री फैंटेसी ड्रामा है जो 20 मई से आ रहा है और इसमें टोटल 12 एपिसोड हैं। इस ड्रामा में फीमेल लीड एक मिस्टीरियस आउटडोर ड्रिंकिंग एस्टेब्लिशमेंट चलाती है। वहीं इस ड्रामा का मेन लीड एक इनोसेंट पार्ट टाइमर रहता है जो अपने कस्टमर्स के ड्रीम्स में जाके उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है। वहीं इस ड्रामा का सेकंड मेन लीड एक फॉर्मर आफ्टर लाइफ डिटेक्टिव रहता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मिस्टीरियस फैंटेसी कोरियन ड्रामास देखना पसंद है तो आप इस ड्रामा को देख सकते हैं। नौवें नंबर पे है मदर्स। ये एक फैमिली ड्रामा है जिसमें मदर और डॉटर के रिलेशन को दिखाया गया है और ये 4 मई से आ रहा है और इसमें सिर्फ 2 एपिसोड हैं। तो इस ड्रामा में फीमेल लीड की शादी के 14 साल हो गए रहते हैं और उनकी एक बेटी रहती है। तो चूंकि उसका हस्बैंड हमेशा बिजी रहता है, इसलिए उसकी हेल्प के लिए सियोल आती है उसकी मदर, और अचानक उसकी फैमिली में एक ट्रेजेडी हो जाती है जिसके बाद माँ बेटी मिलकर उसका सामना करती हैं। तो फ्रेंड्स, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.